नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं कुछ उन सेर के बारे में तीन सेर के बारे में जो की सोट टर्म में बढ़िया पैसा आपको छापके देंगे तो इनमें आप एंट्री लेके ब स्ट्रोंग के लिए क्योंकि के तो सेर के बात करें इस काफिया क्या है के फंडामेटर काफी स्ट्रोंग को किसा की है त्यूंस में क्या रागणा तक पैसा और मतलब हर साला लगबग 300 प्रसेंट का इस कमपनी ने दिया iस की इन हम और के चलता हूं क्या इस gegen इजन in के अगर बात करें तो यह जो कंपनें प्लाइवूड का कांकरती है जो बनाती एक फ्रनुचr के प्रनूचर के प्रोडक्ते यूज होते हैं तो इसी केसाद रचैल्ट की बाद के इल बढ़ विदुझ रही है outsiders पे स्पे तो देखे तो 2019 से 2022 के नेट प्रोफिट जो अब बढ़िया मिलेंगे आपको 2019 में 35 करोड का प्रोफिट हुआ फिर 14 करोड का फिर 69 फिर 240 करोड का जो नेट प्रोफिट हुआ यहां पर एक साल थोड़ा सा जो है प्रोफिट घटते हुए नज़र आए लेकिन उसके बाल लगा थार बढ़िया प्रोफिट यह कंपनी बना दिए लगातार 2022 के अगर बात करें फूट्विर सेगमेंट के मार्केट लीडर कमपनी और इस कमपनी के यह देखी का चार्ट तो यह जो कमपनी है करीब करीब तीन-चार महीनों से एक ही जोन में चल लिया है और ओल्टाइम हाई से काफी डाउन पर यह सेर मिला है फूर्टीन हंडर्ड के आसपास यह सेर गया था यह कमपनी गई थी उसके बाद लगातार गिरावट और यह थाउजन्ट के आसपास यह कमपनी चल रही है तो मुझे लगता है इसमें आप सोटम में प्रोफिट कमा सकते हो जब इसमें स्पाइक आईगा जब इसमें प्रोफ सोट विय की बात करें तो ये जैसे मैंने बताया ये इसकी बात करें तो बहुत ही अच्छे प्रोडँक्ट की स्पार प्रोफिट फिर 222 में फिर 233 क्रोड अभी की बात करें तो 233 क्रोड का नेट प्रोफिट हो है तो इसमें जो क्वार्टर के रेजल्ट एड़ होने रहते हैं तो यहां पर अच्छी खासी ग्रोफ देखने को मिल रही है ठीक है यह बात करें कि दोस्तों तो रिलाक्स फुट यह कंपाउडिंग होता है इस समझें आप। कितने गुना तक होने वाला है old time में long term में अगली जो company हो दोस्तों वो है diviz laboratory जो कि pharma sector की company है इस company के अगर बात करें न तो मैं लेगर के चलता हूं इसकी chart की तरफ दिखाता हूं मैं आपको कि कितना down की जो share है वो चल रहा है तो मैं लेगर के चलता हूं पाँ साल के चार्ट की तरह old time में लगबग लगबग 5300 के आसपस गया है तो गिरावट की बात करें तो 37% के आसपस की गिरावट यहां पर चल लिए तो pharma sector का दिगर स्टोक है 30 पलस की compounding यह स्टोक आपको दे रहा है और short term में अच्छा पैसा बना सकते हो यह बात करें कि कितना डाउन पर चल रहा है तो यह जो शेर है गया था करीब करीब 1370 रुपे के आसपस और यह बात करें गिरावट की तो 27% के आसपस की गिरावट रिलाक्स फूट बेर में चल रही है इसी के साथ बात करें ग्रीन पैनल की तो वहाँ पर भी देख ले दें कि गिरावट यहां पर कितनी देखने को मेरे रहा है एक साल के यदि पीक की बात करें यहां पर जो इसका 600 रुपी का टॉप था वहां से लेकर अभी 25% की डिसकांट पर है इस कंपनी की यह जो अपर सट्किट लगाएगी एक दो दिन के अंदर तो यहां पर बड़िया पैसा आप चाप सकते हैं ठीक है दोस्तों अब देख ल पर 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 सब्सक्राइब तो यह जो टार्गेट यह पांचो रुपे के आसपास का वह जल्दी देखने को मिल सकता तो अच्छा खासा लगबग 50 प्लस की जो है प्रोफिट आप ले सकते हैं इस कंपनी में 50 रुपीज के आसपास के अगली कंपनी के बात करें तो नेक्स् लगा सकती है इसमें 1150 रुपे के आसपास का फर्स टार्गेट देखने को मिल सकता है तो इसमें अभी बाइंग नी चली तो यहां पर पिछला रिकोड देगें कि यहां पर बाइंग हुई तो अच्छा खासा यहां पर प्रोफिट देगने को मिला ठीक है उसके बाद यहा अच्छी ऑपोजनेटी है ऐसा उप्सन नहीं मिलेगा आपको कितनी घिरावट हो गजब की और इसमें जम्प जब देखिएगा तो गजब के प्रोफिट देखने को मिलेंगे जल्द ही तो यहां पर आप अच्छा खासा प्रोफिट इन तीनों सेर से ले सकते हैं अगर वीडियो पसंद है तो जो हम ऐसी वीडियो लानने की कोशिश करें क्योंकि मैं चाता हूं कि आपको अच्छा पाजा पैसा आपका पैसा बने मैंने जो है कुछी दिनों पहले ही मैंने एक शेयर के बारे में बताया था एचली गलास को उसमें 20% की आसपास का प्रोफिट ज जीगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू सो मच